अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी आलू baigan prawn की सब्ज़ी। तो यहाँ मैंने 400 gm prawn लिया है, इसको मैं बिल्कुल अच्छे तरीके से वॉश कर ली थी। और यहाँ मैंने एक छोटा baigan लिया है और तीन aloo लिया है, इसको भी मैं इस तरीके से इस शेप में कट कर ली हूँ, ये आप देख सकते हैं। उसके बाद मैंने एक कढ़ाई लिया है, कढ़ाई में मैंने 4 टेबलस्पून oil ऐड कर लिया है। ऑयल हमारा गर्म हो गया है, इसमें मैं baigan और aloo को ऐड कर दूँगी। ऐड करने के बाद इसे हमें फाइव मिनट तक मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेना है। हमें इसे ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, थोड़ा सा मैं इसे फ्राई कर लूँगी। ये आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे तरीके से फ्राई हो गया है। baigan aloo को मैं निकाल लूँगी। अब मैंने जो prawn धुल के रखा था इसे मैंने ले लिया है। अब इसमें हम थोड़ा मसाले ऐड करेंगे। मसाले में मैं ऐड करूँगी थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा haldi powder और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। इन सबको ऐड करने के बाद हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है हाथों की मदद से। मैंने ये मिक्स कर लिया है, ये आप देख सकते हैं। उसके बाद मैं उसी ऑयल में इसे भी फ्राई कर लूँगी। ये आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से prawn फ्राई हो गया है, इसे भी मैं निकाल लूँगी। उसके बाद मैं उसी कढ़ाई में सब्ज़ी बनाऊंगी। मैं इसमें 1 टेबलस्पून और ऑयल ऐड कर दूंगी और उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा methee डालूंगी। Methee हमारा अच्छे से जल जाएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे दो onion कट करके रख लिया था, छोटे छोटे टुकड़े में मैं इसे चॉप कर ली थी, इसे हम इसमें ऐड कर देंगे। उसके बाद मैं इसमें दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करूँगी और थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। पानी ऐड करने के बाद इसे हमें दो मिनट तक अच्छे से कुक कर लेना है, अदरक लहसुन का कच्चापन निकल जाए। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून haldi powder, 1 tablespoon red chilli powder, one by half tablespoon jeera powder और यह half tablespoon black pepper powder, 1 tablespoon dhaniya powder और ये हाफ टेबलस्पून आमचूर पाउडर ऐड करें। आपके पास आमचूर पाउडर ना हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद हम इसमें हाफ टेबलस्पून garam masala powder add करेंगे और इन सबको बिल्कुल अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें सॉल्ट ऐड करूंगी। सॉल्ट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही ऐड करें और थोड़ा सा पानी ऐड करके मसाले को बिल्कुल अच्छे तरीके से मैं भून लूँगी। मसाला हमें तब तक भूनना है मसाले में से जब तक हमारा ऑयल बाहर ना निकले। ये आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे तरीके से मसाला हमारा भुन चुका है। अब हम इसमें aloo और baigan को ऐड कर देंगे। इन सबको ऐड करने के बाद मैं थोड़ा देर इसको चला लूँगी अच्छे तरीके से। दो मिनट तक इसे हम अच्छे से कुक कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें prawn ऐड कर देंगे। Prawn ऐड करने के बाद मैं इसे फिर से चला लूँगी अच्छे तरीके से। इसे मैं फिर से दो मिनट तक कुक करूँगी।
उसके बाद मैंने यहाँ एक मीडियम साइज़ का टमाटो कट कर लिया था, इसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे। टमाटर ऐड करने के बाद मैंने यहाँ तीन गोटी हरी मिर्च को कट कर लिया है, इसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे। उसके बाद इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, पानी ज़्यादा ऐड नहीं करना है, थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे हमें 15 मिनट तक कुक कर लेना है। ये आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से कुक हो गया है। इसमें मैं थोड़ी सी गोटी धनिया के पत्ते कट करके ऐड कर दूँगी। उसके बाद इसे मैं टू मिनट्स तक और कुक कर लूँगी और इसे सर्व करूँगी। जब तक के लिए मैं इसे कुक कर रही हूँ, जो जो मेरे चैनल पे नए हैं जल्दी जल्दी जाओ चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो अच्छा लगे तो like share ज़रूर करना। और जो लोग मेरे पिछले वीडियो वॉच नहीं किए हैं जल्दी जल्दी जाओ मेरे पिछले सारे वीडियो को वॉच करो और like share करो। तो यहाँ मेरा प्रॉन आलू बैंगन का सब्ज़ी रेडी हो गया है, ये आप देख सकते हो। ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ की वीडियो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती रहूँगी। मिलते हैं नेक्स्ट recipe के साथ। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।